एक अन्य प्रस्म में पूछा हैं में इतने भावतिक एवर माध्यात्मिक इस्तार पर क्या संतुलन बनाया जा सकता है यदि हां तो कैसे जीवन में संतुलन बना बनाया है शंतुलन बनाने की हर चेस्ता तुम्हें संतुलित कर देती है जीवन अपने आपने परिपोण है आध्यात्मिकता और भातिकता का विभाजन केवल तुम्हारे मन की ऊपज है जब तुम अपने जीवन को अपनी आंतरिक गोर्वत्ता से जीना प्रारम्व करते हो अपनी इनर क्वालिटे से जीना प्रारम्व करते हो वही आध्यत्मिकता है और फिर तुमारा जो भौतिक जीवन है उसी से निकल कर आगे फैरता है बहुते बड़ा ध्यात्मिक का कोई चुनाव ब्यक्ति नहीं करता जैसे जैसे तुमारे आंतरिक बदलाओ घटते हैं वैसे वैसे ही तुमारे बाहरी जीवन के बदलाओ भी घटते हैं तो तुम अपने आंतरिक जीवन के फिक्र कर सकते हो और बाहर का जीवन उससे कदम मिलाता हुआ अपने आप चलता रहेगा सामन जश्य और संतुलन बनाने की हर चेश्टा तुम्हें संतुलन से दूर कर देगे अपने इसके प्रूर के अपने की हरे चेश्टा झाल झाल